पंजाब सरकार की और से राज्य में स्वास्थे सुविधाओं में बढ़ोतरी करते हुए मरीजों के लिए 1933 मुफ्त दवा केंद्र और मेडिकल टेस्ट के लिए 660 केंद्र खोले जाने हैं इसी कड़ी में 26 केंद्रों का रस्मी उधगाटन किया गया है जिन में से 4 केंद्र हलका चब्बेवाल में पढ़ते गाउं फुगलाना, बढ़ला, चब्बेवाल और जलोवाल में 18 लाक रुपे की लागत से तयार करवाए गये हैं इन केंद्रों का उधगाटन पंजाब के प्रियाटन अवं सभ्याचारक मंतरी सोहन सेंग ठंडल ने किया पत्रकारों से बाचीत के दवरा अंठंडल ने कहा कि राज्ये के गरीब लोगों को स्वास्थे सुविधाएं देने के लिए सरकार द्वरा नए सेवा केंद्र खोले जा रहे हैं जहां लोगों को निशुलक दबाईयां वह उनके निशुलक टेस्ट किये जाएंगे नाल जड़ी या सी फार्मासिसी जड़ी या फ्री मेडिसन देनिया उनने शुरुवत किती हैं मेरे हलके देवेचे लगब बाराद बाद सेंटर ने बेचे सूल्थ परवाइन कराए गया ते उनने में चो आज चार पंड़ना बेचे मैं उपने किती हैं उपने सारे पंजाब एचे होई है ये बहुत बड़ा एक सरकार्दा परालाया